इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि डेटा मर्जिंग क्या होता है। Data merging data pre processing का एक स्टेप है जिसको हम यूटिलाइज़ करते हैं जब हम डेटा को इंटीग्रेट कर रहे होते हैं। डेटा इंटीग्रेट क्यों किया जाता है? जब हम दो या दो से ज़्यादा तरीक़ों से डेटा कलेक्ट करते हैं या डेटा को लेके आते हैं अपने पास, तो हमारे पास दो या दो से ज़्यादा डेटा के सोर्सेज आ जाते हैं। आप ऐसे समझ सकते हैं कि दो या दो से ज़्यादा एक्सेल की शीट्स आ जाती हैं। उन एक्सेल की शीट्स को या उस डेटा को किस तरीके से हम जमा करते हैं और मर्ज कैसे करते हैं। मर्ज का मतलब होता है दो चीज़ें जो मुख्तलिफ हैं वो दोनों को मिला के एक डेटा बना लिया जाए, और मर्ज एक यूनिक वैल्यूज़ के बेस पे होता है। इस सारी स्ट्रेटजी को हम समझते हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे स्क्रीन आपको नज़र आ रही है। हम यहाँ पे देखेंगे कि डेटा मर्जिंग होती क्या है। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपके पास कोई भी एक डेटा सेट है, ये वाला डेटा आपके पास है, इसको मैं डेटा वन कह देता हूँ। ठीक है, इस डेटा वन के अंदर आपके पास एक कॉलम है जिसका नाम है नेम्स और दूसरा कॉलम है जिसका नाम है एज। ठीक है, इसमें जो नेम के अंदर आपके पास कीज़ हैं वो है जी अहमद, उसकी जो एज है वो है अट्ठाईस। फिर दूसरी है आपके पास नेम जो है वो है फ़ातिमा और इनकी एज है थर्टी वन। फिर तीसरी आपके तीसरा जो आपके पास नाम है that is Ali और इनकी एज है ट्वेंटी नाइन। ये हो गया हमारे पास एक डेटा। ठीक है, डेटा मर्जिंग को हम समझ रहे हैं। हम फिर एक दूसरा डेटा लेते हैं, डेटा टू, और इस डेटा को पहले डेटा में मर्ज करने के लिए हम देखेंगे किस तरीके से इसको मर्ज किया जाता है, राइट। तो डेटा टू के अंदर जो हमारे पास चीज़ें हैं, आप ये समझ लें कि इसके अंदर हमारे पास है जी सिटी एंड हमारे पास जो, जस्ट अ मिनट, सिटी और सेकंड हमारे पास है जी, इसी में हमारे पास आप कह सकते हैं कि ऑक्यूपेशन आप कर लेते हैं। ठीक है, ये हमारे पास दो चीज़ें हैं। अब सिटी की बात की जाए तो हमारे पास आ सकता है जनाब, सिटी में कराची आ सकता है, सेकंड हमारे पास लाहौर हो सकता है, थर्ड वन हमारे पास इस्लामाबाद हो सकता है। ये तीन सिटीज़ हो गए। ऑक्यूपेशन के अंदर हम पहले वाले को कर लेते हैं इंजीनियर, दूसरे को हम कर लेते हैं डॉक्टर और तीसरा जो नाम है हम कर लेते हैं टीचर। ठीक है, ये हमने दो जगहों पे डेटा सेट कलेक्ट किया है और ये दो डेटा हैं हमारे। ठीक है, अब हमने क्या करना है, इनको करना है हमने मर्ज, और मर्ज किस बेस पे करते हैं, हम किसी स्पेसिफिक वैल्यू के बेस पे करते हैं। ठीक है, अब अगर आप गौर करें तो हमारे पास दोनों डेटा सेट में अगर यहाँ पे देखा जाए तो आईडीज़ हैं मौजूद, आईडी, ठीक है। आईडीज़ कैसे हैं कि ये पहली आईडी है, ये दूसरी, ये तीसरी, और यहाँ पे भी पहली, दूसरी और तीसरी। और ये आईडीज़ एक ही डेटा या एक ही सैम्पलिंग पॉइंट को शो करती हैं, या आप एक ही बंदे का जो डेटा सर्वे के थ्रू कलेक्ट करें उनको शो करती हैं। यानी कि जब आप एक बोलेंगे तो सिर्फ अहमद का डेटा आएगा, ठीक है। अब आपके पास दो डेटा सेट है, अहमद का सिटी और उसका ऑक्यूपेशन सेपरेटली आपने लिया हुआ है, और आपने अहमद की जो एज है वो सेपरेट ली है, ठीक है। और इसी तरीके से फ़ातिमा की जो एज है वो आपके पास ये है, लेकिन उसी की आईडी के अगेंस्ट आपके पास उनका सिटी एंड ऑक्यूपेशन है। नंबर थर्ड इज़ अली, जिनकी एज यहाँ पे है और उनका सिटी प्लस उनका ऑक्यूपेशन यहाँ पे है। हमने क्या करना है, डेटा वन को डेटा टू को दोनों को मर्ज करना है। We have to actually merge these two data set. इन दोनों को मर्ज करने के लिए हम python का सहारा लेते हैं और python हमें बहुत ईजी तरीके से इनको मर्ज करने की जो है वो हेल्प करता है। अब इन दोनों को मर्ज करने के लिए हम जब मर्ज करेंगे तो हम Pandas की कमांड यूज़ करेंगे पी डी डॉट मर्ज, ठीक है। यहाँ पे हम देंगे डी एफ, यानी कि पहला डेटा जिसको मैं डेटा वन कह देता हूँ, डी एफ की बजाय data one comma data two, ये हमने दोनों मर्ज कर लिए। इसी तरीके से आपके पास हज़ारों डेटा सेट भी है ना, आप मर्ज कर सकते हैं। वो यूजुअली होता नहीं है, तीन चार होते हैं data set, you can merge those data set. फिर आपने बताना है किस चीज़ पे मर्ज करना है, उसके लिए आप ऑन की कमांड लिखते हैं और यहाँ पे आप बताते हैं कि कौन सा ऐसा कॉलम है जिसकी बेस पे मर्ज करना है जो दोनों में एक सेम है, तो इसको बोलते हैं आईडीज़ की बेस पे। तो मैं यहाँ पे आईडी लिख देता हूँ ऑन आईडी, और फिर मैं करता हूँ कि किस तरीके से मर्ज करना है, हाउ। आप यहाँ पे बता सकते हैं डिफरेंट किस्म की जो मैथम, जो आपके पास एल्गोरिथम जो है Pandas का जो मर्ज का फंक्शन है, इसके डिफरेंट यहाँ पे पैरामीटर्स होंगे, जिसमें हाउ के एक पैरामीटर है जिसको बताया जाता है कि इनर बेस पे इसको मर्ज कर दें। So this is how it simple is. अब हम क्या करते हैं, python में जाते हैं और इस स्क्रिप्ट को और भी अच्छे तरीके से हम देखते हैं। यहाँ तक आपको पता होना चाहिए कि जब दो डेटा सेट हम मर्ज करते हैं तो क्या करते हैं, एक यूनिक वैल्यूज़ होती है, उसकी बेस पे डेटा को मर्ज किया जाता है। और यूनिक वैल्यूज़ जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। क्यों इंपॉर्टेंट होती हैं, उसकी रीज़न यही है कि जब हम यूनिक वैल्यूज़ को देखते हैं हमें एक स्पेसिफिक सैंपल का पता चलता है यूनिक वैल्यूज़ की बेस पे। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ दूसरी। यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे number five zero five underscore merge dot, बल्कि इसको मैं कर लेता हूँ data integration dot I P Y N P, ये हम यहाँ पे नोटबुक अपनी बना लेते हैं। मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा बैक एंड पे ले जाता हूँ। तो यहाँ पे हम पहला काम जो करने वाले हैं डेटा मर्ज का करने वाले हैं। सो, इसके लिए मैं कोड सिंपली उठा के लेके आता हूँ, लेकिन उससे पहले यहाँ से कर्नल साहब चला लेते हैं अपने Machine Learning वाले। अब मैं यहाँ पे कोड पेस्ट करता हूँ and I will actually show you कि कैसे है ये कोड। हमने यहाँ पे डेटा वन जो है वो बनाया आईडी, नेम एंड एज की बेस पे एक सीरीज़ बना ली, ठीक है। और यहाँ पे हमने बेसिकली इसके अंदर की एंड वैल्यू इसकी बेस पे एक डिक्शनरी, डिक्शनरी के थ्रू हम आगे लेके जा रहे हैं, यानी कि कॉलम का नाम यहाँ पे दे दिया और ये इसकी वैल्यूज़ हैं वन टू थ्री। नेम के बाद मैंने दे दिया अहमद, फातिमा एंड अली, एज उनकी बता दी यहाँ पे डिफरेंट किस्म की, और इसको मैंने डी एफ वन के अंदर सेव कर लिया। अब इतना सा कोड जो है पहले रन करके देखते हैं डी एफ वन वाला, ताकि हमारे पास जो डेटा सेट बना है वो हमें पता चल जाए। D F one dot head and it will show us something like this. तो हमने ये वाला डेटा बना लिया एक, ठीक है, डी एफ वन। अब हम क्या करते हैं, डी एफ टू बनाते हैं। मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, ये हमारा डी एफ टू है और D F two dot head इसको करते हैं और ये हमारे पास डी एफ टू आ गया। आई डी हमारे पास वन टू फोर है एक की और एक की हमारे पास वन टू थ्री है। मैंने जानबूझ के एक की आई डी जो है वो यहाँ पे थ्री रखी है और एक की आई डी पे यहाँ पे मैंने फोर लगा दिया है, जस्ट टू शो यू कि कौन सा डेटा कैसे मर्ज होगा। अब हम यहाँ पे डेटा को मर्ज करते हैं। मर्जिंग डेटा फ्रेम के लिए हमने मर्ज डी एफ बना लिया, merge D F, P D dot merge की कमांड, डी एफ वन और डी एफ टू को हमने मर्ज किया। कहाँ पे किया जी, आई डी की बेस पे। How did we merge on inner side, ठीक है। तो ये अगर आप गौर करें तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके पास यूजुअली ये पूरे पूरे फंक्शन का पता चल जाता है कि कौन कौन सी आपने वैल्यूज़ देनी है। मैंने आपको अक्सर बताया कि जैसे आप फंक्शन को लिखें उसके आगे क्लिक करें तो ये आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है कि इस फंक्शन के अंदर पैरामीटर्स कौन कौन से हैं। हाउ का मतलब है लेफ्ट करना है, राइट करना है, आउटर करना है, इनर करना है, क्रॉस करना है। तो डिफ़ॉल्ट इनर होता है, लेकिन मैंने भी इसको इनर ही रखा है। आप देख सकते हैं कि लेफ्ट क्यों होगा, use only keys from left frame. तो आप यहाँ पे इन बाकियों को पढ़ सकते हैं। खैर मैं यहाँ पे इसको डी एफ डॉट हेड करता हूँ एंड मर्ज कौन सा हुआ जिसकी आईडी सेम थी, क्योंकि फोर्थ वाले की आईडी जो, सॉरी ये जो हमारे पास ये तीसरा कॉलम है इसकी आईडी डिफरेंट थी, तीसरी रो सॉरी, तो आप देख सकते हैं कि वो दोनों मर्ज नहीं किए। लेकिन जैसे मैं यहाँ पे इसकी भी आईडी सेम कर देता हूँ, थ्री कर देता हूँ इस पर, अब इसको मैं रन करता हूँ और यहाँ पे मर्ज करके डेटा को रन करता हूँ, यू कैन सी कि सारे का सारा डेटा यहाँ पे मर्ज हो गया based on one unique value. और वो यूनिक वैल्यू नेम भी हो सकती है, वो यूनिक वैल्यू आपकी एज की बेस पे भी हो सकती है, वो unique value Karachi city, Lahore, Islamabad की बेस पे भी हो सकती है। So it's totally up to you. इसको बोलते हैं डेटा को मर्ज करना। और डेटा मर्ज करना बहुत आसान काम होता है when you use this by using the pandas data frames, और Pandas डेटा फ्रेम के अंदर पी डी डॉट मर्ज या आप डेटा फ्रेम के आगे मर्ज की कमांड लगा के based on some unique value उनको मर्ज कर सकते हैं। This is all about data merging.